बच्चों सभी लोग ध्यान दो, फॉरेन कंपनी हम लोग स्टार्ट टू एंड पूरा का पूरा रिवीजन करने वाले हैं, ठीक है। तो फॉरेन कंपनी का जो चैप्टर है उसका नाम क्या है? Companies incorporated outside India, chapter number twenty two. Chapter twenty two का एड्रेस तीन सौ उन्यासी से तीन सौ तिरानवे। इतना भी मत चिल्ला के रिकॉर्डिंग में सिर्फ तेरी आवाज और मेरी बिल्कुल ना आए, मतलब थोड़ा ढंग से आंसर करो। चलो बच्चों, सेक्शन तीन सौ उन्यासी से तीन सौ तिरानवे इतने सेक्शंस कवर हो रहे हैं इस चैप्टर में, राइट। सबसे पहले जल्दी जल्दी आपको डेफिनेशन बताना है। हम लोग एकदम शॉर्ट रखते हैं इसको और मेन मेन चीजों को ही हम लोग रिवाइज करते हैं। आपको सबसे पहले बोलना है फॉरेन कंपनी का डेफिनेशन, ठीक है। फॉरेन कंपनी का डेफिनेशन कौन सा सेक्शन में लिखा है? Two clause forty two. Foreign company में डेफिनेशन के तीन पार्ट्स है। फर्स्ट पार्ट बताओ, कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया। थोड़ा थोड़ा जहां पे बहुत डिफिकल्ट होता है ना, जहां किसी को कुछ नहीं आता है वहां तो आंसर देना, ठीक है, मैं वेट करूंगा। Okay, company incorporated outside India. Second part, having a place of business in India and carrying out business activity in India. ठीक है बच्चों, place of business in India जो है ना, वो या तो आप इलेक्ट्रॉनिक मोड से भी कर सकते हो, फिजिकल मोड से भी कर सकते हो, खुद से भी आप दुकान चालू कर सकते हो, या फिर एजेंट को लगा के भी आप बिजनेस कर सकते हो। इसमें हमने इलेक्ट्रॉनिक मोड वाले पॉइंट को बहुत डिटेल में पढ़ा था, ठीक है। सब लोग सामने नोट्स रखो, इलेक्ट्रॉनिक मोड का मतलब क्या होता है ये मैंने आपको बताया था। सबसे फर्स्ट क्या होता है उसमें, बी टू बी और बी टू सी ट्रांजैक्शंस आते हैं, है ना, बी टू बी और बी टू सी ट्रांजैक्शंस, ठीक है। इसमें एग्जांपल्स क्या थे? व्हाट्सएप, नेटफ्लिक्स, स्पॉटिफाई, अमेजॉन, ठीक है, व्हाट्सएप, नेटफ्लिक्स, स्पॉटिफाई, अमेजॉन। देखते बाकी लेक्चर्स में तेरा जोश कितना रहता है, ठीक है, बट ओके सर ने भी ऐसा उसके जाने दो, आ जाओ। व्हाट्सएप, नेटफ्लिक्स, स्पॉटिफाई, अमेजॉन, ये सारे एग्जांपल्स है बी टू बी और बी टू सी ट्रांजैक्शंस के। नेक्स्ट क्या था, अगर कोई कंपनी इंडिया के बाहर की इंडिया आती है और इंडिया वालों से डिपॉजिट्स के थ्रू पैसा रेज करती है तो उसको भी हम लोग इलेक्ट्रॉनिक मोड में लाएंगे। इसका एक एक्सेप्शन बताओ क्या था, अगर कोई कंपनी गिफ्ट सिटी में I F S C में आके अगर सिक्योरिटीज के थ्रू पैसा रेज करती है तो हम लोग उसको इलेक्ट्रॉनिक मोड काउंट नहीं करेंगे और फिर वो फॉरेन कंपनी के डेफिनेशन से बाहर हो जाएगा। सही है। थर्ड पॉइंट, सर्विसेज अगर कोई कंपनी दे रही है, जैसे कि फाइनेंशियल सेटलमेंट जैसे कि पेपाल करती है, वेब बेस्ड सर्विसेज जैसे कि गूगल एड्स हो गए, उसके बाद एडवाइजरी एंड ट्रांजैक्शनल सर्विसेज हो गए, ऑनलाइन कुछ भी एडवाइजरी, लीगल एडवाइजरी सर्विसेज किसने दे दी है, डेटाबेस सर्विसेज हो गए, supply chain management, E R P जैसे सॉफ्टवेयर अगर वो दे रही है, ये सब किस में आएगा, इलेक्ट्रॉनिक मोड में आएगा, right. Next, online services, tele marketing हो गया, टेली कम्यूटिंग हो गया, टेली मेडिसिन हो गया, Education and information research, जैसे कि कोर्सेरा हो गया, यूडेमी हो गया, ये सारे ऑनलाइन वाले जो आपके सर्विसेज होते हैं वो भी इलेक्ट्रॉनिक मोड के अंदर आएंगे, ठीक है। और ये चारों पॉइंट से जो भी रिलेटेड सर्विसेज है ना उसको भी इन्होंने यहाँ कंसिडर कर दिया है, सही है। Related data communication services, understood और नॉट? ये किसका डेफिनेशन हो गया? फॉरेन कंपनी का डेफिनेशन हो गया। इलेक्ट्रॉनिक मोड का पॉइंट हमने यहाँ कंप्लीट किया। सबका फुल फोकस इधर होना चाहिए, फोकस इधर उधर जाना नहीं चाहिए। लास्ट बेंच ध्यान दो प्लीज, ठीक है। चलो फॉरेन कंपनी का डेफिनेशन हो गया। अब आपको बोलना है नेक्स्ट सेक्शन कौन सा है। थ्री सेवेंटी नाइन से स्टार्ट किया था, ठीक है। शॉर्ट में बता रहा हूँ, थ्री सेवेंटी नाइन बात करता है एप्लीकेबिलिटी की, ठीक है। तो बच्चों थ्री सेवेंटी नाइन की शुरुआत में मैंने आपको ऐसा कुछ बोला था। अच्छा वैसे वो फॉरेन कंपनी के डेफिनेशन में इलेक्ट्रॉनिक मोड में सर्वर इंडिया में रहना चाहिए ना, जरूरी नहीं है। इसके ऊपर दो तीन क्वेश्चंस आ चुके हैं, आपको भी एग्जाम में आ सकता है। सर्वर इंडिया में रहो, इंडिया के बाहर रहो, उससे हमें कुछ फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। Next point, section three seventy nine, application of act to foreign companies. तो बच्चों बेसिकली एप्लीकेबिलिटी के बारे में ये सेक्शन बात करता है, because this is the first section, तो फर्स्ट सेक्शन में एप्लीकेबिलिटी की पूरी चर्चा इन्होंने कर ली है, ठीक है। तो ये क्या बोल रहे हैं बच्चों, अगर सपोज आप फॉरेन कंपनी हो, ठीक है, और आपके आपके जो शेयर होल्डर्स है, ठीक है, फिफ्टी परसेंट से ज्यादा जो आपका पेड अप शेयर कैपिटल है, चाहे वो इक्विटी और प्रेफरेंस दोनों को भी आपको काउंट करना पड़ेगा, जो आपका पेड अप शेयर कैपिटल है उसमें अगर फिफ्टी परसेंट या उससे ज्यादा इंडियन सिटीजन्स ने ओन किया है, या इंडिया के कंपनीज या इंडिया के बॉडी कॉर्पोरेट्स ने ओन किया है, या इसका कोई भी कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। इन this case क्या होगा, आपके इंडिया के बिजनेस को हम लोग पूरा कंपनीज एक्ट एप्लीकेबल कराने वाले हैं। और अगर नहीं है तो फिफ्टी परसेंट से कम है तो तो फिर आपको कौन से कौन से सेक्शन एप्लीकेबल हो गए, आपको ये चैप्टर एप्लीकेबल होगा। ये चैप्टर में से एक्सक्लूसिवली आपके लिए कौन से सेक्शंस बने हैं, three eighty to three eighty six and last के दो sections three ninety two and three ninety three, ये लास्ट के दो सेक्शंस आपको सुनना है, ठीक है। बीच में क्या सेक्शंस भी वैसे फॉरेन कंपनीज को एप्लीकेबल होते हैं, बट वो broadly companies incorporated outside India को इन जनरल अप्लाई होता है, राइट, ठीक है। फंड रेजिंग या प्रोस्पेक्टस का का जो है वो वो बीच में के सेक्शंस उसके लिए, बराबर है ना। और बच्चों अगर टू ट्वेंटी वाली कंपनी हो तो आपको तो पूरा का पूरा कंपनीज एक्ट के सारे चैप्टर्स ही एप्लीकेबल हो गए, अंडरस्टूड, ठीक है। This is which section three seventy nine, ठीक है। अब आपको बोलना है फटाफट से what is section three eighty. एक मिनट रुक जाओ, हाँ थ्री एटी क्या है? three eighty is a very simple section. three eighty बोलता है कि अगर आप फॉरेन कंपनी हो तो आपको आठ डॉक्यूमेंट्स आर ओ सी को थर्टी डेज में सबमिट करने होंगे। इसका टेक्निक क्या था? कार पी डी सी, ठीक है। तो बच्चों आपको बोलना है सी से क्या आएगा, चार्टर डॉक्यूमेंट, ठीक है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, एफ सी वन में ये सारे डिटेल सबमिट करना है, ठीक है। बच्चों चार्टर डॉक्यूमेंट जो होता है वो दूसरे कंट्री में जो आप एम ओ ए ए ओ ए बोलते हो, है ना, उससे सिमिलर डॉक्यूमेंट है। उसको आपको डायरेक्टली इंडिया में ऐसे ही सीधा सीधा आप नहीं दे सकते, उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना होगा। प्लस आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का भी परमिशन लेना होगा, और अगर आर बी आई के कोई परमिशन की जरूरत नहीं है तो ऑथोराइज रिप्रेजेंटेटिव वैसा बोल देगा कि हमें आर बी आई के परमिशन की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद ए टू, दो एड्रेस आपको भेजने हैं, एक इंडिया के अंदर का रजिस्टर्ड ऑफिस, इंडिया के बाहर का principal place of business, India के बाहर का, इंडिया के बाहर का प्रिंसिपल ऑफिस, ठीक है। नेक्स्ट are से क्या आएगा, रेसिडेंट बोलो चाहे रिप्रेजेंटेटिव बोलो, वो रेसिडेंट होना चाहिए इंडिया का, ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव। ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव का इंपॉर्टेंस क्या है, इंडिया में डॉक्यूमेंट उसी को देते हैं और वही कंपनी को रिप्रेजेंट करता है इंडिया में, राइट, ठीक है। Then P, P से क्या आएगा, प्लेस ऑफ बिजनेस। इंडिया में जो भी आपके प्लेस ऑफ बिजनेस है, जो पहले आपने चालू करके बंद भी कर दिए, उसके भी डिटेल्स आपको सब सेंड करने होंगे। उसके बाद डी से क्या आएगा, डायरेक्टर्स सेक्रेटरी। बच्चों डायरेक्टर्स और सेक्रेटरी का नाम, उनके पप्पा का नाम, उनके मम्मी का नाम, उनका डेट ऑफ बर्थ, उनका पैन, उनका डिन, सब कुछ, नेशनलिटी सब भेज दो। एंड लास्ट सी, कॉन्विक्टेड नहीं होना चाहिए डायरेक्टर या ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव इंडिया के कोई एक्ट में या बाहर के कोई एक्ट में, या कहीं डी बार नहीं होना चाहिए। ये सब चीजें अगर आपने सेंड कर दी है आर ओ सी को, तो आर ओ सी जो है वो बोलेगी ठीक है अब आप, आप इंडिया में बिजनेस कर सकते हो, ठीक है। एफ सी वन में डॉक्यूमेंट्स भेजना है। What is F C two then? F C one के डिटेल्स कुछ चेंज हो गए तो आपको ऑल्टर करने के लिए एफ सी टू सबमिट करना होगा within thirty days from such alteration, ठीक है। और बच्चों ये दो एफ सी वन और एफ सी टू अगर आपको याद है तो हम लोग अब डायरेक्टली आते हैं सेक्शन थ्री एटी वन में, ठीक है। What is three eighty one? Accounts of foreign company, very good. हाँ एक मिनट, यहाँ पे बहुत सही समरी लिखा है तो मैं आपको यहीं से बता देता हूँ पूरे पॉइंट्स, सभी लोग ध्यान दो। हाँ आ जाओ, accounts of foreign company, everyone ध्यान दो बच्चों। थ्री एटी वन में लिखा है फॉरेन कंपनी के अकाउंट्स के बारे में। समरी इतना सही है, यहीं से पूरे पॉइंट्स लर्न हो जाते हैं, ठीक है। एग्जाम के एक दिन पहले अगर आप सोच रहे हो क्या पढ़ो क्या पढ़ो, सब समरी देख के जाओ, है ना। बट हर सेक्शन का समरी नहीं बनाया, बहुत बड़े बड़े सेक्शन का समरी फिर उसके शॉर्ट नोट्स बनाए, ठीक है। यहाँ आ जाओ, यहाँ से हम लोग पूरा करते हैं। फॉरेन कंपनी है, आर ओ सी को क्या करना है, हर कैलेंडर ईयर में balance sheet P and L account submit करो। हर कैलेंडर ईयर में आर ओ सी के पास जाओ, balance sheet P and L account submit करो। बैलेंस शीट जो जो एंड होता है, जिस तारीख को एंड होता है, उस तारीख को उस तारीख को आपके एक्टिव प्लेस ऑफ बिजनेस का हिसाब भी दे दो। एक्टिव प्लेस ऑफ बिजनेस कौन से फॉर्म में दोगे? एफ सी थ्री में दोगे। और ऑब्वियसली ये बच्चों ये सब कुछ आपको है ना कौन से भाषा में देना है? इंग्लिश लैंग्वेज भाई, ठीक है। वो चाइनीज भाषा अब्बा डब्बा चब्बा होती है, उसको आर ओ सी को कुछ समझ में भी नहीं आएगा, है ना, ठीक है। तो आपको उसको ट्रांसलेट करना है, सर्टिफाइड ट्रांसलेशन करना होगा और सेंड कर दो आर ओ सी को। नेक्स्ट यहाँ क्या बोला है बच्चों, ये जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आप बनाते हो शेड्यूल थ्री के हिसाब से होना चाहिए। शेड्यूल थ्री जो इंडिया के कंपनीज को भी फॉलो करना पड़ता है, है ना। शेड्यूल थ्री बोलते तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स भी आ जाएंगे, ठीक है बच्चों। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कितने महीने में सबमिट करना है, इस पे एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, तो ध्यान से सुनना रिवीजन के टाइम पे भी। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो होते हैं बच्चों वो आपको फाइनेंशियल ईयर से सिक्स मंथ्स में सबमिट करना है। और बच्चों नीचे रूल्स जो ना, रूल्स में लिखा है आपको हर फाइनेंशियल ईयर के हिसाब से बैलेंस शीट बनाना है, है ना। यहाँ लिखा है every financial year you have to make financial statements for your Indian operations, submit this in six months from financial year. Extension में मिलता है क्या? कितने मंथ्स का? थ्री मंथ्स का, ठीक है। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कर दो। इंडियन कंपनीज को फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कब सबमिट करने होता है आर ओ सी को? ए जी एम से थर्टी डेज के अंदर। पहले ए जी एम होगा, ए जी एम में उसको अडॉप्ट किया जाएगा। जैसे वो ए जी एम में अडॉप्ट कर लिया गया है, वहां से तीस दिन में आपको आर ओ सी को जाके सबमिट करना होगा, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट बच्चों, आपको है ना यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट्स चैप्टर नाइन के भी जोड़ने हैं, सी एफ एस वगैरह, है ना, अनेक्शर्स जोड़ने हैं, वेरी इंपॉर्टेंट बच्चों। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, मैं क्या बता रहा हूँ, एक एग्जाम में इस सेक्शन पे आपको कौन से एरिया पूछे बताए, बस ये अनेक्शर्स, सिर्फ एनेक्शर्स पे तीन मार्क का क्वेश्चन है। मैं जब भी आपको बोल रहा हूँ ना, आप जितना उसको ध्यान से सुनोगे ना, क्या होगा देखो, या तो दो चीजें होगी, आप क्लास में सुन लोगे और आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि यार ये इंपॉर्टेंट एरिया है, सर ने चिल्ला चिल्ला के बोला है। नहीं तो क्या होगा, नहीं तो फिर आप खुद से एफर्ट लेके करोगे। आप सोच लो आपने फीस भरा है तो मेरे से सुनना है और अभी पक्का करना है, या फिर घर पे बैठ के मेहनत करनी है, फिर फीस क्यों दिया है, है ना। थोड़ा तो आप उसका रिटर्न ले लो ना, बराबर। चलो आ जाओ, क्या बता रहा हूँ बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट एरिया, ध्यान से सुनना। कितने आपको अनेक्शर्स जोड़ने हैं? तीन। कौन से तीन? R P T, profit repatriation, transfer funds. What is R P T? Related party transaction के डिटेल्स दो, क्योंकि सबसे ज्यादा घोटाला वही होता है। सेकंड, प्रॉफिट रिपैट्रिएशन, मतलब वो फॉरेन कंपनी इंडिया से बाहर कितना अपने मेन एंटिटी को प्रॉफिट भेज रही है। And third, transfer of funds, वहां से इंडिया में पैसा कितना आया, इंडिया से बाहर पैसा कितना गया, ठीक है। डिविडेंड वगैरह कुछ दिया तो वो भी आपको बता देना होगा, सही है क्या। प्लस आप बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन कर रहे हो तो आपको ऑडिट भी कराना होगा। ऑडिट चैप्टर टेन के हिसाब से ऑडिट कौन करता है?
ऑडिटर। वाह, बीकॉम लेवल से भी घटिया आंसर है ऑडिटर। क्या आंसर होना चाहिए? Chartered accountant in practice. फिर चाहे वो इंडिविजुअल भी हो सकता है, फर्म भी हो सकता है, एल एल पी भी हो सकता है। सही, थोड़ा तो ढंग का आंसर दे दो यार, ऑडिट चल रहा है आपका, है ना, सर की कुछ इज्जत रख लो। आ जाओ नेक्स्ट पॉइंट पे। What is F C four? Annual return भी आपको बनाना होगा, सबमिट करो sixty days from the end of financial year. A quick question, regular companies को एनुअल रिटर्न कब तक सबमिट करना है? sixty days from A G M held or ought to be held as per section ninety-two. As per section ninety-two. Wonderful. चलो ये अगर आपने बोल दिया तो यहाँ पे थ्री एटी वन हो गया। नेक्स्ट सेक्शन, आगे के बहुत छोटे छोटे सेक्शन है, फटाफट आपको बताना है। थ्री एटी टू का है? थ्री एटी टू, एक second. Display of name of display of name of foreign company. आ जाओ, देखो क्या बता रहा हूं बच्चों, छोटा सा पॉइंट है, जल्दी से बता रहा हूं। अगर आप फॉरेन कंपनी हो, लोगों को ढिंडोरा पीट के बता दो आप फॉरेन कंपनी हो। कैसे बताओगे? आपको दो जगह फॉरेन कंपनी है तो आपके कंट्री ऑफ ओरिजिन का नाम लिखना है, है ना। देख लो एक बार वापस बता रहा हूं बच्चों, फॉरेन कंपनी को एक तो पहली जगह आपके जितने भी प्लेस ऑफ बिजनेस इंडिया में, उसके बाहर क्लियर क्लियर अक्षरों में, क्लियर क्लियर भाषा में आपको तीन चीजें लिखनी है। कौन सी तीन चीजें लिखनी है? आपका नाम क्या है, आपका कंट्री का नाम क्या है, और लिमिटेड लाइबिलिटी है या नहीं। ये तीन बातें आपको साफ साफ लेजिबल लेटर्स में लिखना है, है ना। ठीक है बच्चों, तीन बातें फिर से बताओ, कौन सी तीन बातें? कंपनी का नाम क्या है, कौन से देश के हो, ठीक है, और लास्ट आपका लाइबिलिटी क्या है, लिमिटेड है, अनलिमिटेड है, वो सब आपको मेंशन करना पड़ेगा। सही बात है, ठीक है। ये कहां लिख रहे हो तीन चीजें? ऑफिस के बाहर, जितने भी ऑफिस है इंडिया में, हर ऑफिस के बाहर ये क्लियर क्लियर लिख दो, ठीक है। अच्छा एक चीज और, दो लैंग्वेज में लिखना है, इंग्लिश में लिखो, वर्नाकुलर लैंग्वेज में भी लिखो, ठीक है। दो लैंग्वेज में लिखना जरूरी है, लोगों को पढ़ने तो आना चाहिए भाई, अगर आपको ऑफिस देख रहे हो तो, है ना। मतलब अगर महाराष्ट्र में है तो इंग्लिश एंड मराठी दो लैंग्वेज में आपको लिखना पड़ेगा, सही है। अब बताओ बच्चों एक सेम सिंपल चीज, अब अगर आपका दूसरा पार्ट क्या है, आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स है, जैसे कि पेपर वर्क हो गया, या फिर आपके इनवॉइसेस बन गए, आपका लेटर बन गया, आपका बिल बन गया, इन सब पे आपको ये तीन बातें फिर से लिखनी है, बट इसको दो दो भाषा में नहीं लिखना है, आपको सिर्फ एक भाषा में लिखना है, वो है इंग्लिश। लोकल लैंग्वेज में लिखने की जरूरत नहीं है। सेक्शन खत्म। कौन सा सेक्शन सीखा? थ्री एटी टू। कितना सिंपल सा सेक्शन है, है ना, शुरू होते ही खत्म हो गए। ऐसे सेक्शन अच्छे लगते हैं। Next section three eighty three, section three eighty three का नाम पढ़ो, Service of notice on foreign company. मतलब अगर आप फॉरेन कंपनी हो और अगर आरओसी आपको कोई डॉक्यूमेंट सेंड करना चाहती है या फिर कोई भी पर्सन आपको कोई डॉक्यूमेंट्स भेजना चाहता है तो कैसे भेजेगा? सबसे पहले किसको भेजना है? ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव को। उसका काम ही तो वही है, है ना। ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव जो इंडिया का रेसिडेंट होता है, जो अपने पहले ही आरओसी को बता दिया है कौन से फॉर्म में, एफ सी वन में, उसमें से आरओसी निकाल लेगी, who is authorised representative, उसको सर्विस दे देगी, उसको डॉक्यूमेंट सर्व कर देगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये रह जाता है, डॉक्यूमेंट को सर्व करने के कितने मेथड्स है। अगर आपको याद है रेगुलर कंपनीज को section twenty of the Companies Act में बहुत सारे मेथड्स देखे गए थे, है ना। आज ही आपने टेस्ट दिया है तो आपको थोड़ा बहुत तो याद होगा, बराबर। Registered post, speed post, normal post, E T C E T C, ठीक है। अब यहाँ पे बच्चों इन्होंने सिर्फ तीन मोड्स बोले। कौन से तीन modes? First is left at such address, मतलब क्या, उनके पास जाके प्रॉपर ड्रॉप करके आ गया आप नोटिस उनके एड्रेस पे। नेक्स्ट, या तो पोस्ट से भेजो, नेक्स्ट नेक्स्ट या तो इलेक्ट्रॉनिक मोड से भेजो। सबसे सस्ता कौन सा है? Electronic mode. और अगर बहुत ही नजदीक है तो लेफ्ट एट सच एड्रेस कर दो, थोड़ा दूर है तो पोस्ट से भेज दो, आपकी मर्जी, राइट। चलो हो गया ये खत्म। बोलो नेक्स्ट क्या है? थ्री एटी फोर, ये सेक्शन है धोखा, मतलब फॉरेन कंपनी को पहले बड़े प्यार से बोला गया, सिर्फ ये चैप्टर सुनना है, बाद में बड़े प्यार से उनको बोला गया नहीं नहीं ये चैप्टर नहीं, कुछ और चीजें भी सुन लो, जैसे कि कौन से कौन से सेक्शंस, इकहत्तर डिबेंचर का, बानवे एनुअल रिटर्न का, एक सौ पैंतीस सी एस आर का, एक सौ अट्ठाईस मेंट कॉन्फिडेंस अच्छा है, maintenance of books of accounts. Next chapter number chapter number six का क्या है? Charges. Chapter fourteen investigation and inquiry वाला चैप्टर। ये सब चैप्टर्स और सेक्शंस आपको लागू हो जाएंगे। Applies to foreign company. This is which section? three eighty four. Section भी खींच के बोलेगा थ्री एटी फोर, ठीक है। नेक्स्ट सेक्शन कौन सा है? बहुत ही सही सेक्शन है, शुरू होते ही खत्म हो गया। तो मतलब यहाँ पे फीस आपको लर्न नहीं करना है, एक ही जगह आपको फीस लर्न करना है, वो भी एंड में मैंने बताया था three ninety three, three ninety three जो पनिशमेंट वाला सेक्शन है ना, बस वहां पे आपको उतना ही लर्न करना है, ठीक है। थ्री एटी फाइव हो गया। नेक्स्ट नेक्स्ट is three eighty six, आ जाओ। थ्री एटी सिक्स कितना मस्त सेक्शन है, इंटरप्रिटेशन। ये सेक्शन बोलता है, इसके पहले हमने दो वर्ड्स बोले थे, उसका मीनिंग वहां नहीं बताया तो यहां बताएंगे। मुन्ना मुन्ना सुन लो, फिर से बता रहा हूं। सेक्शन थ्री एटी सिक्स क्या है? इंटरप्रिटेशन। ये क्या बोल रहे बताए, गलती से हमने सर दो वर्ड्स बोल दिए वहां पे, उसका मीनिंग नहीं बताया, आपको कंफ्यूजन होता रहेगा, तो अलग सेक्शन बना दिया। इंटरप्रिटेशन में दो ही वर्ड्स का मतलब बताया गया है। First is Certified translation. Second is place of business. पहले इजी वाला करते हैं। Place of business includes share transfer office, share registration office, है ना। किसी बाहर की कंपनी ने इंडिया में कुछ भी काम धंधा नहीं किया है, बट अगर सिर्फ एक छोटा सा ऑफिस ओपन कर दिया है ताकि इंडिया के शेयर होल्डर्स को आसानी हो शेयर्स को ट्रांसफर और रजिस्टर करने में, तो भी आप बन गए foreign company by virtue of section three eighty six. क्यों? क्योंकि प्लेस ऑफ बिजनेस में आ गया आपका S T O S R O. खत्म हो गई बात। आप इंडिया में काम धंधा करो या मत करो, प्लेस ऑफ बिजनेस है मतलब वो फॉरेन कंपनी हो गया। क्यों? क्योंकि लिखा है एंड, बट पढ़ते हैं और, कहां पे? फॉरेन कंपनी के डेफिनेशन में। सही है क्या? ठीक है। एक और चीज बोला था, सपोज टेस्ला इंडिया में कुछ भी काम धंधा नहीं कर रही है, बट इंडिया में एक इंक्वायरी के लिए लाइजन ऑफिस ओपन कर दिया, तो प्लेस ऑफ बिजनेस हो, फॉरेन कंपनी हो गया। मैटर नहीं करता बिजनेस एक्टिविटी इंडिया में करो या मत करो, समझा? हाँ या ना? ठीक है, आ जाओ। सर्टिफाइड ट्रांसलेशन में सर्टिफाइड वर्ड का मतलब क्या है सर? दो चीजें आपको करना है, true copy, correct translation. True copy मतलब क्या? ये ओरिजिनल है और ये इसका फोटोकॉपी है, ओरिजिनल का ही फोटोकॉपी निकाला है, इसमें कुछ हेर फेर नहीं हुआ है। ठीक है, छोटा बच्चा भी बोल सकता है ओरिजिनल और ये सेम दिख रहा है। ट्रू कॉपी बोलना बहुत बड़ी, बड़ी बात नहीं है, ठीक है, बट कोई रेप्यूटेड पर्सन बोलेगा तो हमें विश्वास होगा, है ना। छोटा बच्चा बोलेगा तो हम लोग विश्वास करेंगे क्या? नहीं। तो आपको ढंग वाले पर्सन से आपको वो ट्रू कॉपी करवाना होगा। अच्छा एक चीज और बच्चों, नीचे और क्या लिखा है? करेक्ट ट्रांसलेशन, मतलब यहाँ पे तो मेन गेम है, ट्रू कॉपी तो हम सब लोगों में से कोई भी बोल सकता है, बट ट्रांसलेशन सही है या नहीं है उसके लिए वो लैंग्वेज आना चाहिए। ठीक है, तो बच्चों ये दो बातें सर्टिफाई कौन कर सकता है, very important. Even this area has been asked in the exam. सुनना, दो दो लोग कर सकते हैं। फर्स्ट एडवोकेट या अटॉर्नी जो हाई कोर्ट में हाई कोर्ट में जाने के लिए एलिजिबल है, ठीक है। सेकंड, और अगर सपोज एडवोकेट है, सुनो सुनो, कोई हाई कोर्ट हाई कोर्ट वाला एडवोकेट मिल गया बट उसको दोनों लैंग्वेजेस नहीं आते, तो फिर ट्रांसलेशन कैसे करेगा वो, है ना। तो इन that case फिर प्रोसीजर क्या है, फिर आर ओ सी कोई कॉम्पिटेंट पर्सन को अपॉइंट करेगी, वो ट्रांसलेशन करेगा और अफिडेविट पुट करेगा न्यूज़पेपर में। This will be the procedure. समझा क्या सर? कौन सा पॉइंट बताया, कौन सा पॉइंट बताया? थ्री एटी सिक्स में कौन सा पॉइंट बताया? दोनों भी पॉइंट्स बता देना मैंने, प्लेस ऑफ बिजनेस भी बता दिया। चलो वेरी गुड। नेक्स्ट सेक्शन कौन सा है? सावधान सावधान, रुक जाओ, क्या बता रहा हूं बच्चों, ये देख लो। अगर आप फॉरेन कंपनी हो तो आपको थ्री एटी से थ्री एटी सिक्स, थ्री नाइंटी टू से थ्री नाइंटी थ्री इतने सेक्शंस एप्लीकेबल होंगे, इतने सेक्शंस एप्लीकेबल होंगे। तो सर बाकी सेक्शंस एप्लीकेबल नहीं हो रहे क्या? ऐसा नहीं बोला है, ऐसा नहीं बोला है, ठीक है। हाँ अब देख लो, ये बीच में के सेक्शंस कौन से रह गए?
three eighty seven, three eighty eight, three eighty nine, three ninety, three ninety one, इतने सेक्शंस जो है वो किसको एप्लीकेबल होंगे? Company incorporated outside India. तो कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया अगर हो गई ना, तो इंडिया में उनका प्लेस ऑफ बिजनेस है या नहीं है सर, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है, है ना। अगर आप बाहर के कंपनी हो और अगर आप इंडिया आके पैसा मांगने के लिए, तो हम आपको इतने सारे सेक्शन एप्लीकेबल करा देंगे। फिर आप बोलना मत सर हम तो फॉरेन कंपनी नहीं है। आप फॉरेन कंपनी नहीं हो चलेगा, इंडिया में आके पैसा मांगने के लिए तो आप फंस गए, आपको इतने सेक्शन सुनना ही होगा। Basically it is also clue that these these sections, ये जो अभी ब्लू इंक में लिखा है ना, ये इतने सेक्शंस एक कॉमन चीज को बता रहे हैं, वो ये है कि प्रोस्पेक्टस और फंड रेजिंग के लिए ये सेक्शंस बने। बस आपको बहुत सही क्लू मिल गया। कभी भी कंफ्यूजन हो गया ना तो आप यहाँ पे ये सारे सेक्शंस इस तरीके से एनालाइज करके दिमाग में बैठेगा, अरे यार ये तो सर ने बताया, ये तो है ना प्रोस्पेक्टस और फंड रेजिंग वाले सेक्शन से। फटाफट बोलो थ्री एटी सेवन कौन सी चीज के बारे में बोल रहे हैं? थ्री एटी सेवन क्या बोल रहा है? एक सेकंड रुक जाओ, मैंने गलत फाइल ओपन कर दी शायद। हाँ, डेटिंग ऑफ प्रोस्पेक्टस बच्चों थ्री एटी सेवन बोलता है प्रोस्पेक्टस पे डेट लिखो, ठीक है। एक चीज और, थ्री एटी सेवन एक और चीज बोलता है, आपको प्रोस्पेक्टस में दो बातें लिखनी है, गिन के दो बातें। अगर आप अगर आप दो साल से कम हुए हैं आपको पैदा होके, तो आपको दो बातें लिखनी है, है ना। अगर बहुत ही न्यू कंपनी है ना तो उस पर ट्रस्ट कम होगा, तो उसको क्या बोला गया, देख तो नई कंपनी है बराबर, तो छह महीने हो गए तेरे को इनकॉर्पोरेट हो गए, तो इंडिया के इंडिया में आके इंडियन से पैसा मांग रहा है, भाई एक काम कर, तेरे पे भरोसा नहीं है तो सबसे पहले तेरा चार्टर डॉक्यूमेंट दे दे, ठीक है। दूसरा, तू जो कंट्री में बना है ना, तो जो कंट्री में बना है उस कंट्री का एनेक्टमेंट कौन सा है वो बता दे, बराबर, plus date of date of incorporation भी बता दे, ठीक है। और ये दोनों चीजें हम कहां से एक्सेस कर सकते हैं उसका एड्रेस बता दे, देख लो अच्छे से, है ना। First is charter instrument, second is enactment under which company is incorporated, plus date and country of incorporation, and last का लिखा है एड्रेस जहां पे हम लोग इंस्पेक्ट कर सकते हैं। जनरली एड्रेस मतलब वेब एड्रेस होता है, लिंक शेयर करते हैं जहां पे हम लोग क्लिक करके सीधा उसको पढ़ सकते हैं, सही बात है, ठीक है। अच्छा बच्चों यहाँ पे एक चीज और मैंने अभी क्लियर किया है, ये डॉक्यूमेंट्स देने की जरूरत नहीं है अगर दो साल से आप पुराने हो तो, समझा, ठीक है। अच्छा अब मैं आपको एक चीज और बोलता हूँ, अगर मान के चलो अगर मान के चलो आपको एप्लीकेशन फॉर्म देना है, आपको क्या देना है पहले बताओ, एप्लीकेशन फॉर्म क्या होता है?
सर सबसे पहले एप्लीकेशन फॉर्म भरा जाता है, है ना, और एप्लीकेशन फॉर्म में एप्लीकेशन मनी आता है, फिर अलॉटमेंट मनी आता है। एप्लीकेशन फॉर्म तो सबसे फर्स्ट प्रोसीजर है। अगर कोई बाहर की कंपनी इंडिया के लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म देना चाहती है तो एप्लीकेशन फॉर्म दे ही नहीं सकती जब तक आपने दो चीजें नहीं की है। कौन सी दो चीजें? फर्स्ट is prospectus आपका वैलिड होना चाहिए, सेकेंड is expert का कंसेंट मिलना चाहिए। एक्सपर्ट का कंसेंट अगले सेक्शन में मिलेगा थ्री एटी एट। सबको एक्सपर्ट को नहीं याद है? आया ना? अच्छा एक चीज और, ये जो कंपनी है ना जो प्रोस्पेक्टस बना रही है, इसके कंटेंट सेक्शन छब्बीस से ले लो, बराबर। एक और चीज, अगर आप अंडरराइटर को दे रहे हो तो आपको ये सब लागू ही नहीं होगा, बराबर। या फिर मान के चलो आप है ना सेम कैटेगरी के शेयर होल्डर्स को शेयर्स दे रहे हो, राइट्स इशू, सेम कैटेगरी के शेयर होल्डर्स, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स, या फिर सिमिलर टाइप के शेयर्स दे रहे हो, जैसे कि बोनस इशू हो गया, तो आपको ये सब झमेला वापस करने की जरूरत नहीं है। सही है, बराबर, सब बता दिया। Next is three eighty eight. Three eighty eight क्या बोलता है? एक्सपर्ट का कंसेंट। प्लीज एक क्वेश्चन का आंसर करो। एक्सपर्ट जो है बच्चों, ये सेम पॉइंट हमने इसके पहले भी पढ़ा था कि यार एक्सपर्ट कौन होता है? सेक्शन टू थर्टी एट में डिफाइन हुआ है। कौन है? C A, C S, C W A, any other professional who is having a certificate of practice. और इसका डेफिनेशन कौन सा सेक्शन में? Two clause thirty eight. Expert का कंसेंट मिलना चाहिए क्या? तीन बातें, एक्सपर्ट ने कंसेंट दिया है, कंसेंट को विड्रॉ नहीं किया है, और ये बात क्लियरली साफ साफ भाषा में प्रोमिनेंटली लिखो। कहां पे? प्रोस्पेक्टस में। या तो प्रोस्पेक्टस में लिख दो वो सब उसके एक्सपर्ट के स्टेटमेंट्स को, नहीं तो एक रिपोर्ट जो है उसका आप लिंक शेयर कर दो, उसका लिंक शेयर करोगे तो भी चलेगा। You won't believe this thing, सुबह यही तो बता रहा था। इस छोटे से पॉइंट में एग्जाम में क्वेश्चन आया। कौन सा छोटा सा पॉइंट देख लो, यहां से बता रहा हूं, एक सेकंड रुक जाओ, एकदम एंड वाला पॉइंट है, एंड वाला पॉइंट, ये वाला, ये ये देखो क्या लिखा है, statement to that effect on prospectus, पढ़ो जरा। Content in report appearing on face of prospectus और रेफरेंस इनकॉर्पोरेटेड देरइन। रेफरेंस दोगे तो भी चलेगा, वो प्रोस्पेक्टस वैलिड ही होगा। समझा क्या? ठीक है, जो इतना चिल्ला चिल्ला के बता रहा हूं ना बच्चों, जब आप वो बुक निकाल के पढ़ोगे ना क्वेश्चन आंसर का, तो आपको बहुत हेल्पफुल होगा, राइट? ओके चलो नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। नेक्स्ट कौन सा सेक्शन है? थ्री एटी नाइन। नाम क्या है इसका? Registration of prospectus. इतना आसान सेक्शन है बच्चों, दो मिनट सुन लोगे तो दो मिनट में हो जाएगा। क्या बता रहा हूं सुनना। फॉरेन कंपनी है या कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया है, ठीक है, इंडिया में आ गई, इंडिया के लोगों को बोल रही है प्रोस्पेक्टस लो पैसा दो, तो इंडिया के लोग क्या बोलेंगे, ये प्रोस्पेक्टस सही है क्या? बोल रही है हाँ बिल्कुल सही है। तो क्या बोलेंगे? बोलेंगे कि भाई प्रोस्पेक्टस ये सही भी होगा ना तो पहले जाके आर ओ सी के पास सबमिट करो। पहले किसके पास जाओगे? आर ओ सी के पास। ये सेक्शन बस उसी की बात करता है, आपको प्रोस्पेक्टस लोगों को बांटने के पहले आर ओ सी को देना जरूरी है। अब देख लो थ्री एटी नाइन क्या बोलता है, नाम पढ़ो, नाम पढ़ो, रजिस्ट्रेशन ऑफ प्रोस्पेक्टस। तो बेसिकली क्या बोल रहे हैं बताए बच्चों, आपको है ना यहाँ पे प्रोस्पेक्टस को आर ओ सी के पास रजिस्टर करना पड़ेगा। प्रोस्पेक्टस के नीचे पांच डॉक्यूमेंट्स भी देना है, राइट? हाँ वही बता रहा हूँ, ठीक है। ई प्यूमा, राइट, प्रोस्पेक्टस दो, उसके नीचे ई प्यूमा दे दो, ठीक है। अच्छा पांच डॉक्यूमेंट्स कौन से कौन से होते हैं? ई से एक्सपर्ट का कंसेंट, पी से पावर ऑफ अटॉर्नी, अगर डायरेक्टर ने साइन नहीं किया प्रोस्पेक्टस उसका पावर ऑफ अटॉर्नी है, उसका एग्रीमेंट का कॉपी भी दे दो, ठीक है। यू से अंडरराइटर का एग्रीमेंट, एम से मटेरियल कॉन्ट्रैक्ट्स। रुको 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 रुको, मटेरियल कॉन्ट्रैक्ट्स कितने साल के? पिछले दो फाइनेंशियल ईयर्स के। ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस ना नहीं होना चाहिए, जो साधारण जीवन में आप करते हो वो नहीं चाहिए, जो आप असाधारण जीवन मतलब not in ordinary course of business जो है ना वो आपको जोड़ना है, सही है, ठीक है। बताओ ई प्यूमा में और कौन सा बचा लास्ट में? वेरी इंपॉर्टेंट, आपने अपॉइंट किया होगा एम डी या मैनेजर को, उसके कॉन्ट्रैक्ट का कॉपी जोड़ दो। और अगर सर ओरली कॉन्ट्रैक्ट किया तो रिटर्न मेमो जोड़ना है, ऐसा नहीं चलेगा ओरली कॉन्ट्रैक्ट किया सर हम लोगों को है ना जोड़ने की जरूरत नहीं है, नहीं चलेगा। सुबह एग्जाम्पल देते याद है क्या, रिलायंस और मुक्को भाई का, मुकेश अंबानी का, है ना, मतलब चलो ठीक है जाना दो, समझ में आया सबको ये? So this is which section three eighty nine. Next कौन सा सेक्शन है जल्दी से बताओ? थ्री नाइंटी, वाओ, थ्री एटी नाइन के बाद क्या आता है? Three ninety. Section में क्या है? वहां इतना ही है। क्या लिखा है? Offer of I D R. What is I D R? Indian depository receipts, ठीक है। मैं क्या बता रहा हूँ ध्यान से सुन लो, दो मिनट लगेंगे बच्चों। I D R का कॉन्सेप्ट सबको याद है? बस ये जी डी आर का रिवर्स है, जी डी आर का रिवर्स है, ठीक है। तो I D R में क्या होता है? अच्छा जी डी आर में क्या होता है? इंफोसिस बाहर से पैसा ले रही है। एक सेकंड एक सेकंड, सिंपल रखते हैं। जी डी आर मतलब इंफोसिस बाहर वालों से पैसा ले रही है। तो अगर इंफोसिस को बाहर से पैसा लेना है तो इसका प्रोसीजर क्या था? इंफोसिस को इंडिया में और इंडिया के बाहर एक कॉमन बैंक ढूंढना पड़ेगा, सही है। फॉर एग्जाम्पल देख लो, इंफोसिस सबसे पहले क्या करेगी? अपने शेयर्स देगी इंडिया के बैंक को, कस्टडी देगी, इसको बोलते हैं डोमेस्टिक कस्टोडियन बैंक। डोमेस्टिक मतलब इंडिया का, कस्टोडियन मतलब जिसके पास शेयर्स हमने जमा किए, कस्टडी दिए, ठीक है। ये भाई साहब अपने दोस्त को देगा जो बैठा है कहां पे? ओवरसीज, यू एस ए, है ना, सेम बैंक है ये, बेसिकली सेम बैंक के ब्रांचेस इंडिया और बाहर है, ठीक है। ओवरसीज डिपॉजिटरी बैंक मतलब डिपॉजिटरी बैंक क्या करेगी? डिपॉजिटरी रिसीट्स इशू करेगी, वेरी सिंपल। तो इन्होंने किसको दे दिए डी आर? दे दिए यू एस ए वाले लोगों को, वहां से ले लिया डॉलर, खत्म, इजी है। ये हो गया जी डी आर वाला पॉइंट। अब बताओ I D R वाला पॉइंट क्या है?
इसका उल्टा कर दो ना यार। I D R में क्या होगा? I D R में बाहर की कंपनी पहले इंडिया के एक बैंक को जो इंडिया में भी है प्रेजेंट और यू एस में भी है, वहां पे वो उस तरीके से डील करेगी, ठीक है। फॉर एग्जांपल से स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक क्या करेगी वो वो पहले जाएगी अपने शेयर्स देगी, किसको? यू एस ए में जो बैंक बैठी है उसको ओवरसीज बैंक बोलते हैं, ओवरसीज बैंक को अपने शेयर्स जमा कर देगी। तो वो बैंक का नाम क्या होगा? ओवरसीज कस्टोडियन बैंक, क्योंकि वहां कस्टडी दी गई है, ठीक है। फिर वो बैंक जो है वो, वो किसको राइट्स देगी यहाँ पे? डोमेस्टिक डिपॉजिटरी बैंक, और डोमेस्टिक डिपॉजिटरी बैंक फिर I D R issue करेगी, ठीक है। But this is not a very popular concept sir. क्यों? क्योंकि वहां के लोग यहाँ आके पैसा रेस करे बहुत महंगा हो जाता है, ठीक है। हम लोग वहां जा रहे हैं मल्टीपल रीजन से, वो यहाँ आ रहे हैं, कोई सॉलिड रीजन नहीं बनता है, बराबर। बट है कॉन्सेप्ट तो पढ़ना पड़ेगा। अगर आपने I D R issue किए तो आपको तीन लोगों की बात सुननी होगी। सेंट्रल गवर्नमेंट जिन्होंने इस चैप्टर के रूल्स बनाए, सेंट्रल गवर्नमेंट जिन्होंने इस चैप्टर के रूल्स बनाए, सेबी जो रेगुलेट करती है पूरे पॉइंट्स को, एंड लास्ट आर बी आई, क्योंकि फेमा आएगा। फेमा is, कोई बोलो बस फेमा पता नहीं मेरे को, खाली बता बोल दो बस फेमा पता नहीं है, नहीं पता है ना, get out of this class. जाता बोल रहा जोशी, बहुत जोश में हो वैसे भी। चलो आ जाओ, लास्ट पॉइंट तीन सौ इक्यानवे बच्चों काई का है, हो गया बस, मैं इसके इससे ज्यादा लेने वाला नहीं हूँ, वैसे भी आज लेक्चर्स छोटे छोटे हैं। हाँ चलो आ जाओ, सेक्शन तीन सौ इक्यानवे। अरे ध्यान दो यार, बता दिया जाएगा तुम लोगों को क्यों छोटे लेक्चर्स है आज। चलो आ जाओ। अरे आज एक रैंकर का स्पेशल सेशन है, ठीक है, सीए फाइनल रैंक होल्डर, हाँ सुयशा का एक स्पेशल सेशन रहेगा, तो उसमें सब लोगों को बैठना है, ओके। तो अभी यहाँ पे आ जाओ। तीन सौ इक्यानवे क्या है बच्चों? तीन सौ इक्यानवे बोलता है, एक second, stop talking please everyone, पांच मिनट दे दो बस, फाइव मिनट्स। तीन सौ इक्यानवे क्या बोलता है, अगर आप इंडिया में के फंड रेज कर रहे हो और अगर आपने घोटाला कर दिया तो तो आपको thirty four, thirty five, thirty six तीनों एप्लीकेबल हो जाएंगे। Thirty four criminal liability, prospectus में घोटाला किया तो criminal liability, thirty five civil liability and thirty six punishment for fraudulently inducing people to invest money. Class में जो बच्चे बैठे हैं ना, जो बिल्कुल भी मतलब आंसर नहीं दे रहे हैं, मतलब तुम लोग सोच लो तुम लोग की कितनी बुरी बैंड बजी हुई है। अब मैं सबको पिन पॉइंट करके नहीं बोल सकता हूं, तुमको रियलाइज होगा रहेगा कि मैं तुम लोगों को बोल रहा हूं जो शांत बैठे बिल्कुल कुछ भी आंसर नहीं दे रहे, मतलब वो पता नहीं कौन से दुनिया में बैठे हैं, उनको ना तो thirty four, thirty five, thirty six पता है, ना इस चैप्टर का कुछ आइडिया है, ठीक है। ऐसा समझ लो एक अटेम्प्ट लगने वाला है। I am making a very harsh statement, but ये रियलिटी बता रहा हूँ। सब बच्चे पास नहीं होंगे जो हॉल में बैठे हैं। आ जाओ, अपना अपना देख लो भाई, मेरी तो लाइफ सेट है।
है ना, सीए बन गया ना मैं। चलो आ जाओ बच्चों, क्या बता रहा हूँ देख लो अच्छे से। ये प्रोस्पेक्टस या आइडिया अगर आपने इशू किया तो आपको थर्टी फोर से थर्टी सिक्स अप्लाई हो जाएगा। चैप्टर ट्वेंटी टू भी एप्लीकेबल होगा, चैप्टर ट्वेंटी टू सॉरी ट्वेंटी भी एप्लीकेबल होगा। ट्वेंटी बोलता है वाइंडिंग अप। अगर आप बोरिया बिस्तरा बांध के अगर आप आपके देश जाना चाहते हो तो पहले यहाँ के पूरे फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने यहाँ पे बिजनेस किया, फ्रॉड किया और बोल रहे हो टाटा बाय बाय। पूरा प्रोसीजर फॉलो करो। वाइंडिंग अप का प्रोसीजर है, which is not a part of your syllabus right now, but reference दिया है, ठीक है। अच्छा, और क्या लिखा है? Punishment, very interesting section. भाई कंपनी ने अगर कुछ भी कंप्लायंस नहीं किया बराबर से ऊपर के सेक्शंस का, तो उसके लिए पनिशमेंट कितना है? मिनिमम एक लाख, मैक्सिमम तीन लाख, और पर डे डिफॉल्ट कंटिन्यू होगा पचास हजार रुपए। क्या ये ज्यादा है या बहुत ज्यादा है? बहुत ज्यादा है। इतना ज्यादा क्यों रखा? तू फिरंगी है, तू अमीर है, पैसा दे दे, दे सकता है। Fifty thousand per day if default continues. Officer in default के लिए पच्चीस हजार से पांच लाख, इनके लिए इतना ज्यादा क्यों? क्योंकि त्वमेव माता पिता त्वमेव। ये कौन है? ये पर्सन रेसिडेंट इन इंडिया है, ये ए आर है भाई, इसको तो हम पकड़ेंगे पकड़ेंगे, इसने घोटाला किया, इसको कंप्लायंस करना चाहिए था, ठीक है। Failure of company to comply this chapter, अगर कोई कंपनी फॉरेन कंपनी है या इनकॉर्पोरेट आउटसाइड इंडिया है, उसने इस चैप्टर का कंप्लायंस नहीं किया, तो उसने अगर सपोज एफसी वन सबमिट ही नहीं किया, बैंक के पास चले गए लोन मांगने के लिए, वो लोन का कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा? एफसी वन सबमिट नहीं किया, सुनो, सुन लो, वापस से सुन लो, गलत आंसर दे रहे हो इसलिए वापस बोल रहा हूँ। एफसी वन सबमिट नहीं किया फॉरेन कंपनी ने, बैंक के पास चले गए, लोन मांग लिया, लोन दे दिया बैंक ने। बैंक को क्या पता एफसी वन सबमिट किया नहीं किया, बैंक ने लोन दे दिया। अब बैंक बोल रही है अपना कॉन्ट्रैक्ट तो वैलिड ही है ना, है ना? होगा नहीं होगा? डेफिनेटली होगा, बिल्कुल, कॉन्ट्रैक्ट is valid. भाई आपकी गलती, वो आपकी लापरवाही होगी कि आपने एफसी वन सबमिट नहीं किया, हमारा कॉन्ट्रैक्ट तो बिल्कुल सही रहेगा, कॉन्ट्रैक्ट पे कुछ असर नहीं होगा, कॉन्ट्रैक्ट will be valid. अब ये बताओ बैंक क्या उसको स्यू करके पैसा रिकवर कर सकती है? यस। और ये फॉरेन कंपनी को किसी से पैसा आना बाकी है तो भूल जाओ, क्योंकि आप तो गलत काम करके बैठे हो। पहले ढंग से उसको एफसी वन फाइल करो, उसके बाद आप किसी के अगेंस्ट केस फाइल कर सकते हो। सही है, बराबर, ठीक है। ये मैंने आपको कैसे बताया था, अनरजिस्टर्ड पार्टनरशिप फर्म जैसी हालत हो गई इनकी, चेकमेट, राइट। बच्चों, improper use of foreign company status, मतलब अगर आप फॉरेन कंपनी नहीं हो, सुनो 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 रे, अगर आप फॉरेन कंपनी नहीं हो बट अगर अगर आपने इंडिया में फॉरेन कंपनी जैसा खुद को बता दिया, फॉरेन कंपनी नहीं हो और फॉरेन कंपनी बता रहे हो, इतने क्या शौक है आपके?
कंप्लायंसेस कम करना होगा या फिर आपको शो ऑफ करना होगा, देखो हम लोग है ना बाहर की कंट्री है और हम लोग है ना बहुत सही सर्विस देते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल से हम लोग ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में हम लोग जर्मन की कंपनी है, हम लोग जर्मनी को बिलोंग करते हैं। ऐसा अगर कोई भी फेंक रहा है लंबा लंबा तो यहाँ पे कौन पकड़ेगा? इन्वेस्टिगेशन हो सकता है, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है इन्वेस्टिगेशन करा सकती है as per section two one zero. समझा सबको? एंड लास्ट दो सौ चौंतीस का पॉइंट बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये भाई आपके सिलेबस में ढंग से दिया भी नहीं है, लिख भी लिया, मत पढ़ो, ठीक है। सबसे मस्त यही लग रहा है आपको, अरे वाह मत पढ़ो, अरे वाह वाह वाह। चलो will stop here बच्चों and will continue in the next lecture. पूरे सैंतीस मिनट्स में पैंतीस मिनट तो तेरी आवाज आ रही है। कल एक काम करते हैं, कल पहले तो ना हम लोग जी डी आर ढंग से निपटाते हैं, है ना, वो थोड़ा एक बार बताना पड़ेगा, और ओ पी सी के एक दो पॉइंट्स बता देता हूँ, फिर we will start with interpretation. Small company में क्या हो गया प्रॉब्लम? हाँ, वो स्मॉल कंपनी का मेरे को एक दो लोगों ने पूछा है, अमेंडमेंट जो है मॉडल में लेटेस्ट पॉइंट जो है वो पढ़ना है। मॉडल में देखो ना वो चालीस करोड़ क्या हो गया, वो चालीस करोड़ हो गया, वो मॉडल वाला एप्लीकेबल होगा। फाउंडेशन में सेम क्वेश्चन आया था, राइट, सेम उस पे क्वेश्चन आया था। डाउट्स है? रुक जाओ ना क्योंकि आज लेक्चर्स छोटे, कल पूछो। किसमें डाउट है? यही चैप्टर में फर्स्ट यूनिट में डाउट है, कल पूछ लो। अच्छा बच्चों, मैं आपको एक रिक्वेस्ट कर रहा था, अपने दो एक्ट्स रह गए अभी, एक है इंटरप्रिटेशन, एक जनरल क्लॉजेस। जनरल क्लॉजेस एक जो है ना, आप दो वीडियोस प्लीज देख लो ना यार ऑलरेडी। एक सेकंड एक सेकंड रुको यार, अरे रुको रे, रुक जा। इनके दो वीडियोस हैं, उसका सिलेबस चेंज ही नहीं हुआ है और डिटेल में ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, तो प्लीज आप वो दो लेक्चर्स देख लो यार, ठीक है। हम लोग एक काम करेंगे, मैं एक चीज बोल रहा हूं, हम लोग उसका क्वेश्चन बैंक साथ में करेंगे, ठीक है। तो दो लेक्चर्स आपको घर पे करना है, घर पे करो कभी भी करो, बट इंटरप्रिटेशन जब तक मैं एंड करूँ ना तब तक वो दो चैप्टर्स कर लो, तो फिर ना हम लोग उसके इंटरप्रिटेशन और उसके क्वेश्चन बैंक साथ में कर लेते हैं, फिर तो आपका कॉन्फिडेंस और बढ़ जाएगा, राइट। चलो will stop.